Hi all, welcome back in another update of दिल्ली देरादून एक्सप्रस वे पिछले दो अप्डेट्स में मैं अल्रेडी देरादून से लेकर गनेशपूर तक का फॉरेस कोरिडॉर और एलिवेटिड रोड दोनों ही कावर कर चुका हूँ जिस पर आप में से बहुत से लोगों ने कमेंड करके अपने ओपिनिन भी शेर किये दिली देरादून एक्सप्रस वे का ये है तीसरा अपडेट जहां आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा गनेशपूर से लेकर चुटमलपूर रूड की डैवर्जन तक का अपडेट वैसे तो गनेशपूर तक इस हाइवे को कुछ समय पहले ही फार लेन कर लिया गया था लेकिन क्योंकि अब गनेशपूर से लेकर साहरनपूर इंटर्चेंज तक ये हाइवे दिल्ली देरादून एक्सप्रस वे का भी पार्ट बन रहा है इसलिए इस हाइवे में दोनों त गे भी हैं जहांपर रोड को या तो फ्लाइओवर के तुरू या काफी बड़े सेक्शन को एलिवेटिट किया जा रहा है तो बिहारीगड में भी एक एलिवेटिट सेक्शन तयार हो रहा है जिसका अपडेट मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो फटा-फट से लेकर शुटमलपूर रूड की डाइवर्जन तक इस रोड के दोनों तरफ कई जगे घनियाबादी शेतर हैं इसलिए उन हर पॉइंट के ओपर फ्लाइओवर बनाये जा रहे हैं जिन में से एक फ्लाइओवर यहीं कनेश पूर से भी स्टार्ट हो रहा है तो यहां पर सीधे एक और नया फ्लाइओवर शुरू हो जाता है तो अपना अपडेट हम यहीं से शुरू कर रहे हैं तो यहां पर आप देख पा रहे हो कि राइट साइड की तरफ से जो ट्राइविक है वो आने वाला ट्राइविक चलways आने वाले ट्राइवर्द बिचल रहे हैं दोन हो जाएगा वहीं हम ट्राइब करेंगे कि लेफ्ट साइड का सेक्शन भी देखे एक बार कि वहां पर कितना काम हो गया है कि तो डिवाइडर वॉल होती है वो भी बना दी गई यहां पर कम्प्लीट ली इस पर्टिक्लर सेक्शन में जब हम आते हैं तो यहां हम देखते हैं कि यहां पर दोनों तरफ वाल्स के ओपर पेंट वर्क भी कर लिया गया है और लेफ्ट साइड में भी यहां पर डावर बिचा दिया गया है यानि कि रोट को बिचाने का गाम कम्प्लीट कर लिया गया है signages वेगरा जो road पर हैं वो भी नहीं लगे हैं दोनों ही तरफ signages अभी नहीं लगे हैं लेकिन 90% काम इस वाले पार्ट पर complete दिख रहा है तो यह जो flyover हम पार कर रहे हैं इसको पार करके हम गनेशपूर area cross कर लेते हैं और उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं छुटमलबूर की तरफ तो यह cemented road है जो पहले ही बनके तयार हो चुकी है और यहीं पर कुछ-कुछ जगे पर जहां पर road 4 lane है यादि की 2 lane, 1 side और 2 lane, 2 lane डूसरी side उसको extend करके 6 lane में convert किया जा रहा है आप left side में देख सकते हो बिल्कुल extreme left में अगर आप देखोगे तो वहाँ पर एक service lane बनाई जा रही है जो आसपास के villages use करेंगे ताकि उनको highway पर आने की जुरत ना पड़े और उसके अलवा अभी ये 2 lane है इस तरफ तीसरी lane को भी बनाने का काम यहां पर चल रहा है तो आप कहा सकते हैं कि गनेशपूर cross करने के बाद अभी यहां पर third lane extension का काम पूरा नहीं हुआ है वो भी चल रहा है यहां पर जो area अभी हम cross कर रहे हैं आप देख रहे हैं left side में बहुत wide area cover किया गया यहां पर तो हो सकता है कि आने वाले समय में मतलब बहुत जल यहीं पर एक और tall plaza ready हो जाए क्योंकि देहरा दून से निकल कर जब आप पूरा elevated section cross करेंगे तो उसके बाद में भी पहला tall आपको यहीं देना हो और उसके बाद फिर आप बढ़ जाओगे चुटमलपूर की तुरब उसके अलावा जित्ती भी आप road देख रहे हो यहां पर यह अभी दो lanes ही है लेकिन left side में कुछ lanes extend करने का काम चालू है लगातार अब left side में देख सकते हो यहां पर third lane को extend करने के लिए कुछ area cover कर लिया गया है वहां पर अभी आपको मैं थोड़ा उस side जाके दिखाऊंगा same काम जो left side में हो रहा है वैसा ही same काम right वाली side में भी हो रहा है यानि कि दोनों side काम एक साथ ही चल रहा है तो हम देख सकते हैं यहां पर कि पहले जो road थी है दो lanes थी इस तरफ यहां पर देखो तीसरी lane extend कर ली गई है यहां पर यानि कि कुछ area जो है extra इसमें add किया गया है ताकि तीसरी lane बना ली जाए और यहीं से एक बार फिर से हम आ जाते हैं service lane में जहां से एक flyover राइट साइड में बनता दिखाई दे रहा है यहां यहां पर शायद गनेशपूर क्रॉस करने के बाद सुंदर पूर एक जगे आती है और वहां पर भी आसपास जो शेत्र है उसमें काफी आबादी है जिसके कारण शायद यहां पर भी इस तरह का flyover दिया जा रहा है पिस तो यहां पर आप राइट साइड पर देख सकते हो यह रैम्प वर्क दूसरी साइड वाला जिसमें वॉल्स अब बन रही है और उसके बाद जल्द ही इसको कनेक कर दिया जाएगा में ब्रिजिंग पार्ट से तो यहां पर यह अभी काम अभी होना शुरू हो चुका है जबाद पर वaching पर और फिरसं घुंड पर अब भी उनी बाकि यह जैसे कि आप यहां देख रहे हो यहां पर अभी नहीं हुई है ways सर्विस लेन्स बनाई जारी हैं लेफ्ट साइड में इसका काम मेंली वही रहने वाला है कि जो भी आसपास के विलेज के लोग जो इस तरफ कम्यूट करेंगे जिनको हाइवे पे नहीं आने की जुरत तो वो लोग प्रॉपर वाइड सर्विस लेन है जिस पे ट्रैवल कर पा पर क्रूज कर पाएगी और डाही गंटे के आसपास में दिली पहुंची जाओगे तो फ्लाइओवर के गर्डर्स यहां पर रखे गए हैं क्योंकि कुछ एक एरिया ऐसे हैं इस रोड पर जहां पर काफी बड़े संख्या में इस तरह के गार्डर्स और सब समान को इकठा गया गया हैं और जहां जहां भी कंस्ट्रक्शन चल रहा हैं वहां पर यहीं से इसको कर दिया जाता होगा जो भी लेफ्ट में आप देख घिए हो ना यह तीस्री लेन एक स्टेंशन से बाढ़िएए । किया जा रहा है तो कई जगे ऐसा भी फिल हुआ है मुझे कि थोड़ा सा अंस्टेबल सा है वहां पे सेक्शन वो क्यूंकि एड किया गया है बाकी तो जब कंप्रीट रोट तयार होगा तभी पता कर पाएंगे और वैसे भी लेफ्ट एक्स्ट्रीम लेफ्ट में वह गाड़ तो यहां पर आप देख रहे हो लेफ्ट और राइट साइड में काफी आपको बिल्डिंग्स नजर आ रही होंगी इसका मतलब यही है कि यह जगे पर ट्राफिक जो है ना अकसर एक जगे से दूसरी जगे जाने के लिए रोट पर आता ही होगा तो यहां पर शायद प्रॉ बिहारी गड़ वाले एरिया में बेंटर कर रहे हैं तो बिहारी गड़ एक ऐसा एरिया इस रोट पर जो हाइली कंजस्टीड एरिया है और यहां पर एक एलेवेटीड सेक्शन त्यार किया ज़रा है काफी लंबा बिल्कुल वैसा ही जैसे हमारे हरिदवार में शांतिक कु कंप्लीट हो गए हैं गर्डर्स लॉंचिंग इसमें हो रही है काफी जगे पर काफी जगे पर हो भी गई है और पर और उसके अलबा थोड़ा आगे हम जाएंगे तो यहां पर यह पिलर्स रेडी तो हो गए हैं लिकली इन पर गर्डर्स अभी लॉंच नहीं किये गए अच्छा कासा लंबा सेक्शन यां कवर किया गया है जिसको एलिवेटीड रखा गया है और यह बिहारी गर्ड पू अगर यहां पर एलिवेटीड सेक्शन ना दिया जाता तो यहां पर डेफिलेटली गाडियों की स्पीड बहुत स्लो हो जाती बट अभी नहीं होगे क्योंकि अब तो आप बिल्कुल ऊपर से निकल जाओगे और क्योंकि यहां से हरीदवार की तरफ से भी कुस ट्राफिक आता है मुलब हरीदवार की रोश्णाबाद या उस साइट से इसी लिए मार्किट काफी कंजस्टिड है यह तो भाई बिल्कुल मैं कोच को देखकर यहां लग रहा है जैसा कि जब शांतिक उन्जोला फ्लावर बनाता तो उसको मैंने इसी तरीके से बनता हुआ देखा थ रही था सेम सेम काइंड ओफ यह अलिवरिट सेक्शन है सिंगल पिलर सिक्स लेंस और बहुत ही लंबा रोड है यहां पर अभी पिलर आम साइद बनके रेडी हो रहे हैं अब यहां पर पिलर्स वेगरा कंप्लीट अभी हुए नहीं है उनके पिलर आम्स को बनाया जा रहा है यहां पर अभी खाली पिलर सेक्शन ही तयार हुआ है तो यह अपडेट है यहां का बिहारी गड़ की साइट से मैं निकल रहा हूँ इस समय और यह बहुत ही क्लीन है यहां से आप देख रहे हो कि जो बिहारी गड़ से एलिवेटिट सेक्शन शुरू हुआ था वह सीधे इस हाइवे पर ना मर्ज होकर लेफ्ट डिरेक्शन में चला गया है यानि इसे बाहर की तरफ से निकाला जा रहा है इसका कारण अगर किसी को पता हो तो जरू को में जिरूर बता देना सीधे जो हाइवे जा रहा है यह चुटमलपूर की तरफ जा रहा है और बहुत सी जगे पर हाइवे इसी तरीके से सीधे निकाला गया है यहां बे खास तोड़ से बिहारी गड़ से पार होते ही पुराने वाले हाइवे को ना यूज करके left side में ए इसको सकते हैं चुकि इसके आगे एक नदी भी है एक छोटी सी रिवर स्ट्रीम है जिसके ऊपर एक ब्रिज बना हुआ है पहले से ब्रिज बना हुआ है एक नया और आप देख रहे हो ऐसा कोई बहुत ज्यादा ट्राइफिक भी इस रोट पे नहीं दिख रहा है असपास बार कर लिया गया है इस एरिये को क्रॉस करने के लिए यह दो लेन है उसके बाद एक सर्विस लेन है तील लेन करने के लिए यहां पर एक सर्विस लेन भी आट करनी पड़ती प्लस तीसरी लेन की आट करने की जगे भी नहीं है और फिर वो मकान तोड़ने ही बढ़ते है शैदिस वज़े से नहीं ने रोड को भार ही निकाल दिया है अब हम आगे हैं उस सेक्षिन में जहां पर आप देख रहे हो थोड़ा सा ग्रीन फिल्ट टाइप है और यह थोड़ा सा आगे हम जाएंगे तो नदी शुरू हो जाती है तो लेफ्ट साइट से यह रोड बाहर आ रहा है आपको दिख गया होगा पिलर्स गर्डर्स वाँ लॉंच हो गए है यह देखो यहां से बाहर आ रहा है बिल्कुर इसका कारण यही है कि वहां पर थोड़ा सा अबादी शेतर है दो दो लेन दोनों तरफ हैं और तीसरी लेन प्लस सर्विस रेन एक्स्टेंड करने के लिए कुछ और मकान तोड़ने पड़ते हैं शायदी ही कारण होगा कि इस हाइवे को बाहर बाहर से ही निकाल लिया गया है तो आप देख रहे हैं यहां पर यह एक नदी है नदी के उपर यह भी जो ब्रीज है वो भी नया ही ब्र अभी एक और नया ब्रीज प्रॉपर सिक्स लेन से लेफ्ट साइड से बाहर आएगा और फिर उसके बाद सामने आप देख रहे होगे कुछ और पिलर्स सिदा इसके ओपर कनेक्ट हो जाएगा यानि की काफी लंबा एलिवेटीट सेक्शन ये भी रहने वाला है जो की बिह बिहारी गड़ से थोड़ा सा पहले स्टार्ट होता है और उसके बाद पूरा बिहारी गड़ क्रॉस करने के बाद यहां पर फिर से आप देख रहे हो पिलर्स है इसका बीच का काम कंप्लीट कर लिया गया है बट आगे बीचे के रैंप अभी तयार नहीं किये गए है तो यहां पर आकर प्रॉपरली यह एलिवेटीट सेक्शन खतम होगा शाय थोड़ा और यहां कि जाएगा तो यहां पर देखों लेफ्ट साइड में काफी जगे है तो यहां पर एक एक्स्ट्रा लेन जो कि सर्विस लेन प्लस थर्ड लेन एक्स्टेंड करने के लिए जगे है यहां पर इसलिए यहां पर डेफिनेटली एलिवेटीट सेक्शन खतम होने के बाद फिर उसके बाद वापस आप नॉर्मल रोट पर आजा हुए जितना मैंने इस रोट पर ट्रेवल किया है काफी जगे पर अपर तरीके से थ्री लेन भी बनी हुई है और कई जगे पर दो लेन बनी हुई है जैसे अब यहां देखो लेफ्ट साइड में तीसरी लेन आपको नजर आ रही होगी यह एक्स्टेंडीड है पहले सिरफ यह द रैंप वर्क आपको होते वे दिखाई दे रहा है वाल्स वेगर आपर कम्प्लीट हो रही है दीरे जरे करके और यह इसका आने वाला ब्रिजिंग पार्ट जिसे पहले से ही कम्प्लीट कर लिया गया मतलब इस रोट पर तक जितने भी फ्लाइओवर हमने देखे हैं छोटे आरे में रोट पर उन सब जगे पर इस तरह के फ्लाइओवर्स दिये जा रहे हैं और जहां पर फ्लाइओवर्स की जुरुत नहीं है वहां पर एक्स्ट्रा लेंस बनाई जा रही है ताकि लोकल ट्रैफिक बिल्कुल भी में एक्स्प्रेस वेपर ना आए अब हम आगे हैं फिर से राइट साइड में जो पुराने वाली रोड है उसके उपर और इसको आप देख रहे हो तीन लेन बना ली गई है यहां पर प्रॉपर ली और एक एक्स्ट्रा लेन यानिकी सर्वेस लेन या भी लेफ्ट साइड में बनाया जा रहा है तो यहां पर आप देख सकते हो कि लेफ्ट साइड में जो लेन है उसको तयार किया जा रहा है जो एक्स्ट्रा लेन है और उसके लावा जो थर्ड लेन है वो भी यहां बर बनके तयार हो चुकी है जिस पॉइंट पर मैं अभी चल रहा हूँ ना ये तो पहले से ही six lane हो रखी है पहले से ही इनको जो बनाया गया था चुकी जितने भी चोटे बड़े flyovers हैं उन्हें पहले से ही six lane रखा गया था तो इसको तुम कह सकते हैं कि इसको तो इन्होंने extend नहीं किया होगा पहले से ही बनी हुई है जिस पार्ट पर मैं अभी चल रहा हूँ ये six lane है ये पहले सी six lane है और बहुत से ऐसे flyover या छोटी मोटी पुलिया जो बनी वेनस रोट पर उनको पहले सी six lane कर लिया गया था बट जहां पर रोड को six lane नहीं किया गया था वहाँ पर एक पार्ट extra extend करके third lane को बनाया जा रहा बट अभी जो काफी बड़ा section है जो पहले से बना हुआ है वो already concrete section है तो यहाँ पर दिली दिरहदून का traffic जो है वो तो इसी road पर जाने वाला है ऐसा नहीं है कि बहुत खराब होती है road पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप high speed की बात कर रहे हो तो जो black road होती है ना वो बहुत फील कर सकते हो गाड़ी की स्टेबलीटी की वज़े से भी एक तो उस पर गाड़ी स्टेबल बहुत रहती है मतलब आपको high speed में यह लगता कि आपकी हवा में चल रही है वो चिपके चलती रोड पर यह concrete road पर गाड़ी चिपके नहीं हो चलती है ऐसा मुझे फील होत कर चुके भी हैं पर क्योंकि अभी वहां पर road signages complete नहीं हुए है तो उसकी वज़े से आपको साफ दिख जाता है कि यह तीसरी लेन अभी बनाई गई है पहले यहां पर नहीं थी अभी यहां पर आप देखरो left side में area को cover किया गया है ताकि तीसरी lane extend की जा सके क्योंकि यहां आप देख लो यहां पर तीसरी lane बना ली गई है पहले दो लेंस थी यहां पर तीसरी lane को cover कर लिया गया है तो यह जिस area में चल रहूना में वह अभी नया बनाया गया है यानि कि half of this part आधा पार तो पहले सी था पर आधा पार अभी बनाया गया है तीसरी lane को complete करने के लिए और क्योंकि यह area खेतों के आसपास से निकल रहा है तो यहां पर अलक से service lane भी देने के जरूत नहीं है तो properly बस थोड़ा ही area cover करके तीसरी lane बना ली गई है यहां पर तो यह अभी नया बनाया है अभी जिस area में हम पीछे थे वहां पर three lane दोनों side पहले ही बनी हुई थी कि तीसरी lane इस पर add की जा सके तो देखो हमारे सामने फिर से three lane road शुरू हो गई है क्योंकि यहां पर एक चोटी सी पुलिया है जो पहले से three lane है दोनों side three lane three lane मतब six lane है और उसके बाद जैसे ही यह पुलिया खतम होती है आप देख रहे हो फिर से two lanes यहां पर नजर आ रही है लेकिन तीसरी lane के लिए left side में area cover कर लिया गया है एक बर जब signages complete हो जाएंगे तो यह proper three lane बन जाएगी पर three lane के construction को complete कर लिया गया है इस जगे पर हम चुटमलपूर की तरफ बढ़ रहे हैं इस समय और चुटमलपूर road की diversion की तरफ तो उस area में आप देख रहे हो जहां पर two two lanes हैं उसको six lane कैसे किया जा रहा है यहां पर आप देख रहे हो पुलिया के बाद वाले हिस्से में तीसरी lane बना दी गई है तो एक बार फिर आप देख सकते हैं left side में area की filling की जा रही है ताकि यहां पर road के बराबर लाकर इसमें तीसरी lane को add किया जा सके है यह पुराना road ज इसमें थोड़ा सा इससे add करके तीसरी lane को भी complete किया जा रहा है यहां से